नमस्कार दोस्तों, मैं रत्नाकर गौतम आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel PR Knowledge Center में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जो प्रमुख देश हैं, कुछ प्रमुख देश हैं, उनकी जो राजधानियां हैं उनके बारे में जानेंगे। वैसे देश बहुत सारे हैं, लेकिन उनमें से जो प्रमुख देश हैं, जो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, जिन जो जिनकी राजधानियाँ, जिन देशों की राजधानियाँ अधिकांश बार अधिकांश बार पेपर में पूछी गई हैं, हम उन देशों की राजधानी के बारे में जानेंगे। ठीक है, इसके पहले हमने जो हमारा पिछला वीडियो था उसमें हमने जो विभिन्न प्रकार की नदियाँ थीं उनके उद्गम स्थलों के बारे में जाना था। तो देखिए, विश्व के जो कुछ प्रमुख देश हैं उनकी राजधानियाँ। तो देखिए, सबसे पहले हमारा भारत देश, जिससे हम शुरुआत करेंगे, हमारा प्यारा भारत देश है। तो सबसे पहले भारत की राजधानी दिल्ली, जो कि हम जानते हैं। दूसरा पाकिस्तान की इस्लामाबाद, फिर अफ़गानिस्तान की काबुल। अफ़गानिस्तान ऑफ कर दिया गाना, क्यों? क्योंकि उसके कबूल नहीं था। ऑफ कर दिया गाना, उसे कबूल नहीं था। अफ़गानिस्तान का काबुल। अब नेपाल का काठमांडू, नेपाल का काठमांडू। अब देखिए श्रीलंका, श्रीलंका का श्री जयवर्धनापुरे कोटे, श्रीलंका की राजधानी श्री जयवर्धना। जयवर्धन आप जानते हैं श्रीलंका का जो खिलाड़ी था, जो एक महान बैट्समैन था, वही है। तो उस, आप इस तरह याद रखिए कि श्रीलंका का खिलाड़ी कौन था? जयवर्धने। तो श्रीलंका की राजधानी क्या हो गई? श्री जयवर्धनापुरे कोटे। अब भूटान की राजधानी थिम्पू, भूटान की राजधानी थिम्पू। भूटान एक छोटा देश है, यह अविकसित देश है। भूटान की राजधानी थिम्पू। और दोस्तों यही वो राजधानी है भूटान, सॉरी वो तो नेपाल है, नेपाल राजधानी है जिस पर हमें जाने के लिए वीज़ा की कोई आवश्यकता नहीं होती। भारतवासियों को नेपाल जाने के लिए कोई वीज़ा की आवश्यकता नहीं होती। नेपाल की राजधानी काठमांडू और भूटान की राजधानी थिम्पू। अब बांग्लादेश, बांग्लादेश की राजधानी ढाका, बांग्लादेश की राजधानी ढाका। और जो यहाँ का सिक्का होता है वो टका होता है। यहाँ पर क्या चलता है? टका। ठीक है, यहाँ पर जो मुद्रा चलती है, मुद्रा की मुद्रा कौन सी यहाँ पर? टका। हमारे भारत देश में तो रुपया चलता है। ठीक, अब चीन की राजधानी बीजिंग, चीन की बीजिंग, वो इस तरह बोलते भी हैं छी छू छा छी छू छी छा, इसलिए उनकी राजधानी का नाम भी इसी तरह है। चीन की राजधानी बीजिंग। इंग्लैंड की राजधानी लंदन, इंग्लैंड की राजधानी लंदन। वहाँ पास लंदन यूनिवर्सिटी भी है, लंदन टावर भी है, और यही वो इंग्लैंड है जहाँ पर हमारा कोहिनूर हीरा रखा हुआ है लंदन में। फ्रांस की राजधानी पेरिस। फ्रांस एक बहुत ही विकसित शहर है, बहुत ही सुंदर शहर है, और जो पेरिस है यह सुरा सुंदरियों का नगर भी कहा जाता है। यह बहुत ही विकसित, बहुत ही विकसित, विश्व की जन्नत भी कहा जाता है पेरिस को। तो देखिए, भारत की राजधानी दिल्ली, पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद, अफगानिस्तान की काबुल, नेपाल की काठमांडू, श्रीलंका की श्री जयवर्धनापुरी कोटे, भूटान की थिम्पू, बांग्लादेश की चीन, ए, सॉरी, बांग्लादेश की ढाका, चीन की बीजिंग। ये सब एशिया महाद्वीप के देश हैं, ये पूरे एशिया महाद्वीप के देश हैं। और अब जो इंग्लैंड और फ्रांस हैं ये यूरोप महाद्वीप के। तो इंग्लैंड की राजधानी लंदन और फ्रांस की राजधानी पेरिस। अब देखिए, अब आते हैं अमेरिका, जो कि उत्तरी अमेरिका में है। अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी, अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी, या फिर बोल सकते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका की राजधानी क्या है? वाशिंगटन डीसी। कनाडा की राजधानी ओटावा, जो कि उसका पड़ोसी देश है, कनाडा की राजधानी ओटावा। दक्षिण अफ्रीका की राजधानी केप टाउन। दक्षिण अफ्रीका की राजधानी जो दक्षिण अफ्रीका है, अफ्रीका को दो भागों में बांटा गया है, एक उसका उत्तरी अफ्रीका और एक उसका दक्षिणी अफ्रीका। तो उत्तरी अफ्रीका में सहारा मरुस्थल आता है और दक्षिणी अफ्रीका में कालाहारी मरुस्थल आता है। तो दक्षिण अफ्रीका की राजधानी केप टाउन। यमन साना, यमन की राजधानी साना। यमन दोस्तों आपने सुना भी होगा, अगर आप हातिम के बारे में जानते होंगे तो हातिम यहीं का राजा था, यहीं का वो राजकुमार था, उसे कहा भी जाता था यमन का शहजादा, उसे यमन के शहजादे के नाम से जाना जाता था हातिम को। तो यमन की राजधानी साना, यह एक मुस्लिम देश है। जिम्बाब्वे, जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे, जिम्बाब्वे की राजधानी हरारे। अब ब्राज़ील, ब्राज़ील की राजधानी ब्रासीलिया साओ, ब्राज़ील की राजधानी क्या है? ब्रासीलिया। दोस्तों ब्राज़ील की राजधानी ब्रासीलिया भी है और साओ भी, ठीक है, वही नाम ही, एक ही नाम है, ब्राज़ील की राजधानी ब्रासीलिया साओ। अब ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा, कैनबरा सॉरी ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया एक महाद्वीप भी है और उसके अंतर्गत एक देश, देश भी है ऑस्ट्रेलिया, एक बहुत बड़ा देश है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का बहुत बड़ा देश है ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा। फिर मिस्र, मिस्र की राजधानी क्या है? काहिरा। मिस्र वही दोस्तों जहाँ पर क्या पाए जाते हैं, जो मिस्र ये बहुत ही पुरानी सभ्यता, पुरानी सभ्यता से संबंधित देश है जो मिस्र देश है। और यहाँ पर क्या पाए जाते हैं? पिरामिड। क्या पाए जाते हैं? पिरामिड, यहीं पर है मिस्र देश में। तो मिस्र देश की राजधानी क्या है? काहिरा। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता, इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता। फिर इटली, इटली की राजधानी रोम, जो कि एक बहुत बड़ा देश भी है। इटली की राजधानी क्या है? रोम। और मैक्सिको की राजधानी मैक्सिको सिटी, ठीक है। तो देखिए अमेरिका की राजधानी वाशिंगटन डीसी, कनाडा की राजधानी ओटावा, दक्षिण अफ्रीका की राजधानी केप टाउन, यमन की राजधानी साना, जिम्बाब्वे की हरारे, ब्राज़ील की ब्रासीलिया साओ, ऑस्ट्रेलिया की कैनबरा, मिस्र की काहिरा, इंडोनेशिया की जकार्ता, इटली का, इटली की राजधानी क्या है? रोम। और मैक्सिको की मैक्सिको सिटी। ये सब इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें नोट कर लीजिए।
याद कर लीजिए। और अगर आपके पास जो लूसेंट जीके की जो बुक है जनरल नॉलेज की, अगर उसमें है तो आप इन इन ये जो मुख्य मुख्य उसमें तो बहुत सारे देश के दिए होंगे, तो ये जो मुख्य मुख्य देश हैं देश हैं उनकी राजधानियाँ हैं, उसमें आप टिक कर लीजिए, बिंदु मार्क कर लीजिए और उन्हें याद कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए आते हैं न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन। न्यूजीलैंड ये ऑस्ट्रेलिया का ही एक देश है। न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? वेलिंगटन। नॉर्वे, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो। नॉर्वे दोस्तों वही दोस्त, सॉरी देश है, दोस्त नहीं है, नॉर्वे एक देश है। नॉर्वे वही देश है जहाँ पर मिडनाइट सन होता है, मिडनाइट सन दिखाई देता है, रात को सूरज थोड़ी देर के लिए दिखाई देता है, ये वही देश है नॉर्वे। तो नॉर्वे की राजधानी ओस्लो। संयुक्त अरब अमीरात, अभी हमने पढ़ा था संयुक्त राज्य अमेरिका की वाशिंगटन डीसी, अब है संयुक्त अरब अमीरात, इसकी राजधानी क्या है? अबू धाबी। जो संयुक्त अरब अमीरात है इसकी राजधानी अबू धाबी, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी। अब थाईलैंड, बैंकॉक। थाईलैंड दोस्तों इसे हमारे एशिया की, जो एशिया का बहुत विकसित शहर है, एशिया की एक तरफ से आप जमन जन्नत बोल दीजिए, एशिया की जन्नत कहा जाता है थाईलैंड को। इसकी राजधानी क्या है? बैंकॉक। बैंकॉक का नाम आप कहीं ना कहीं मूवियों में सुने होंगे। तो थाईलैंड की राजधानी क्या है? बैंकॉक। सऊदी अरब, सऊदी अरब दोस्तों, सऊदी अरब आज से बीस, आज से बीस तीस साल पहले तक कुछ नहीं था, लेकिन इस बीस तीस साल में उसने इतनी विकसित, अपने आप को इतना विकसित कर लिया है, इतना टेक्नोलॉजी युक्त कर लिया अपने आप को कि आज दुनिया में एक मिसाल कायम है उसके नाम की, सऊदी अरब के नाम की। वहाँ के जो शेख हैं, जो वहाँ के जो राजा हैं, उनकी बदौलत। तो सऊदी अरब की राजधानी क्या है? रियाद। सऊदी अरब की राजधानी रियाद। अब मालदीव, मालदीव की राजधानी माले, मालदीव की राजधानी माले, ठीक है। जापान, जापान की राजधानी टोक्यो। जापान एक बहुत ही ज़्यादा आधुनिक टेक्नोलॉजी वाला देश है। यह वह देश है दोस्तों कि जो परमाणु बम गिरने से पूरा नष्ट हो गया था। वहाँ की जो प्रजाति थी वो एक तरफ से पूरी समाप्ति हो गई थी, लेकिन जापान ने अपने आप को विकसित किया, वहाँ के लोगों ने हिम्मत नहीं हारी, अपने आप को एकजुट होकर संगठित किया और अपने दिमाग का पूरा इस्तेमाल किया और बहुत ही कम समय में, बहुत ही कम समय में, सबसे कम समय में सबसे ज़्यादा विकसित देश बनकर बैठ गया है। तो जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। ईरान, ईरान की राजधानी क्या है? तेहरान। ईरान, तेहरान। तू हैरान, ईरान मतलब उसने पूछा कि ईरान क्या तुम हैरान हो, तो बोलता है नहीं, तेहरान। ईरान, तेहरान, ठीक है। ईरान की राजधानी तेहरान। और इराक की बगदाद, इराक की राजधानी बगदाद। दोस्तों ये मुसलमानी देश है, मुस्लिम देश है ये, यहाँ पर मुस्लिम निवास करते हैं। सऊदी अरब में, संयुक्त अरब अमीरात में, ईरान में, इराक में। ईरान की राजधानी तेहरान, ईरान तेहरान, इराक की बगदाद, ठीक। जर्मनी, जर्मनी की राजधानी बर्लिन। जर्मनी भी एक बहुत ही विकसित देश है। जर्मनी की राजधानी क्या है? बर्लिन।
कुवैत, कुवैत की कुवैत सिटी, इसका तो सिंपल है, कुवैत की राजधानी कुवैत सिटी। ठीक है, तो देखिए न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन, नॉर्वे की ओस्लो, संयुक्त अरब अमीरात की अबू धाबी, थाईलैंड की बैंकॉक, सऊदी अरब की रियाद, मालद्वीप की माले, जापान की टोक्यो, ईरान की तेहरान, इराक की बगदाद, जर्मनी की राजधानी बर्लिन और कुवैत की कुवैत सिटी। ठीक है, अब देखिए कुछ और बची। सिंगापुर, सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर। सिंगापुर एक देश है और जो उसकी एक राजधानी बनाई गई है, जो उसका एक शहर नगर बनाया गया, उसका भी राजधानी, उसकी जो राजधानी है उस नगर का नाम क्या है? सिंगापुर। तो सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर, उसी के नाम पर रखा गया है। हांगकांग, हांगकांग की राजधानी विक्टोरिया। हांगकांग का नाम भी दोस्तों मूवियों में बहुत आता है, ये बहुत ही विकसित देश है, बहुत ही ज़्यादा विकसित देश है हांगकांग। इसकी राजधानी क्या है? विक्टोरिया। वियतनाम, वियतनाम की राजधानी हनोई। वियतनाम की राजधानी क्या है दोस्तों? हनोई। वियतनाम एक, अभी इसके बारे में हम थोड़ी जानते हैं, इसके बारे में जो जो उससे संबंधित जो इम्पोर्टेंट है पॉइंट उसके बारे में भी जानते हैं। तो सिंगापुर की सिंगापुर, हांगकांग की राजधानी राजधानी विक्टोरिया और वियतनाम की हनोई। ठीक, इजराइल, इजराइल की राजधानी क्या है? जेरूसलम। इजराइल दोस्तों आज इजराइल जो सैनिक मजबूती की दृष्टि से देखा जाए तो बहुत ही मजबूत देश है। यह इजराइल एक छोटा सा देश है, यह चारों ओर से अपने दुश्मनों से घिरा हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी इसका दुश्मन कुछ नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि उसकी जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत ही आधुनिक है, बहुत ही ज़्यादा विकसित टेक्नोलॉजी। वो टेक्नोलॉजी अभी तक किसी के पास भी नहीं है। अगर कोई भी देश परमाणु हमला उसके ऊपर करता है तो उसके पास ऐसे ऐसे रडार हैं, ऐसे ऐसे उसके पास यंत्र हैं कि उनके रडारों की क्षमता इतनी तेज़ होती है कि वे अपने से ही उनको पता चल जाता है, उनको सिग्नल मिल जाता है कि किसी ने हमला किया है और उसे आसमान में ही फोड़ देते हैं। तो इजराइल वैसा देश है, बहुत ही विकसित देश है। ठीक है, छोटा है लेकिन टेक्नोलॉजी में अपने में बहुत ही ज़्यादा नाम कमाए हुए है। तो सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर, हांगकांग की विक्टोरिया, वियतनाम की हनोई और इजराइल की जेरूसलम। ठीक, और यूनान, यूनान की एथेंस। यूनान दोस्तों इसका नाम कहीं ना कहीं किताब में आता है। अगर पहली खोज की बात की जाए, भूगोल की भी खोज, ये सब की खोज अगर किसी की बात की जाए तो उसमें यूनान का नाम कहीं ना कहीं आता है, यूनानियों का। सिकंदर भी यूनानी ही था, जो विश्व विजेता सिकंदर था वो कैसा, कहाँ का था? यूनान का था। ठीक है, अब देखिए पॉइंट जो है, जो हम पॉइंट की बात कर रहे थे कि ईरान की मुद्रा पहले रियाल थी। जो ईरान है जिसके हम पढ़े थे तेहरान, ईरान की राजधानी क्या थी? ए, उस सॉरी उसकी जो राजधानी थी, ईरान की राजधानी क्या थी? तेहरान। तो उसकी जो मुद्रा थी, जो वहाँ पर चलने वाला पैसा था, तो उस मुद्रा का नाम क्या था, कौन सी मुद्रा वहाँ पर चलती थी? तो ईरान की मुद्रा पहले रियाल थी, उसकी मुद्रा का नाम क्या था? रियाल थी। लेकिन अब क्या हो गई है? तुमान कर दिया गया। अब किसे कर दिया गया है? उसकी मुद्रा का नाम क्या, क्या कर दिया गया? चेंज कर दिया गया है, तुमान। पहले जो ईरान देश था उसकी मुद्रा कौन थी? रियाल थी, लेकिन अब क्या हो गई है? तुमान, तुमान कर दी गई है। ठीक है। वियतनाम में जो चलने वाली मुद्रा की कीमत हमारे भारत में चलने वाली मुद्रा रुपए से बहुत कम है। क्या होता है दोस्तों, वही मैं बता रहा था, इससे संबंधित एक थोड़ी इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग पॉइंट है, टॉपिक है, पॉइंट, कि जो वियतनाम देश है, वियतनाम में जो मुद्रा चलती है, वहाँ पास जो वियतनामी टोंग चलता है, वियतनामी जो टोंग चलता है, उसकी कीमत हमारी जो भारतीय मुद्रा है रुपया, जो हमारी भारतीय मुद्रा रुपया है, उससे बहुत कम है। कितनी कम है? भारत का एक रुपये वियतनाम में लगभग 310 वियतनामी दोंग के बराबर होता है। तीन सौ नौ दशमलव पाँच दो है, साढ़े तीन सौ नौ मतलब समथिंग तीन सौ दस ले लीजिए काउंटिंग में, अपनी गिनती के आधार पर गणना करने के लिए। भारत का एक रुपया और वियतनाम का कितना? 310 वियतनामी डोंग के बराबर होता है। मतलब भारत का एक रुपया बराबर बराबर वियतनाम का 310 विनामी वियतनामी डोंग। मतलब भारत का एक रुपये तो वहाँ का 310, वहाँ का 310 वियतनामी डोंग। भारत का दस रुपये तो वहाँ कितना हो जाएगा? तीन हज़ार सौ। कितना हो जाएगा? तीन हज़ार सौ, मतलब इकतीस सौ रुपये वहाँ के हिसाब से। भारत का एक रुपया वहाँ का इकतीस सौ रुपये है। ठीक, फिर भारत का अगर हो जाएगा सौ रुपये तो वहाँ कितना हो जाएगा? इकतीस हज़ार। कितना हो जाएगा? इकतीस हज़ार। मतलब भारत का सौ रुपये और वहाँ का इकतीस हज़ार वियतनामी डोंग। भारत का सौ रुपये वहाँ पर इकतीस हज़ार के बराबर है। ठीक है, ये उससे संबंधित इम्पोर्टेंट पॉइंट था। अब आते हैं दोस्तों आज का थोड़ी दूसरा टॉपिक, ये छोटा है लेकिन इम्पोर्टेंट है, कि विश्व के प्रमुख पर्वत शिखर, विश्व के प्रमुख पर्वत शिखर कौन-कौन हैं जो मुख्य मुख्य हैं उनके बारे में। एवरेस्ट, इसे आप भली भांति परिचित हैं, माउंट एवरेस्ट, इस ये कहाँ पर है, जो पर्वत शिखर है वो कहाँ पर स्थित है, इसके बारे में हम जानते हैं। ठीक, तो माउंट एवरेस्ट ये कहाँ पर है? नेपाल में। एवरेस्ट ये है, एवरेस्ट मतलब वही है माउंट एवरेस्ट। तो एवरेस्ट पर्वत शिखर कहाँ पर स्थित है? नेपाल पर, नेपाल देश में। ठीक है, के टू, एक पर्वत शिखर के टू जिसे गोडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है, यह हमारे भारत देश में है। एवरेस्ट कहाँ पर है? नेपाल देश में है। के टू गोडविन ऑस्टिन के नाम से जाना जाता है, वह हमारे भारत देश में है। कंचनजुंगा, या वही है दोस्तों कंचनजंघा, कंचनजुंगा ये कहाँ पर है? नेपाल भारत की सीमा पर। कहाँ पर है? नेपाल और भारत की सीमा पर। देखिए Everest Nepal, Mount Everest Nepal, K two Bharat, Kanchenjunga Nepal Bharat. Dhaulagiri, Dhaulagiri जो पर्वत शिखर है, पर्वतमाला है, वो कहाँ पर है? नेपाल देश में। नंगा पर्वत कहाँ पर है? भारत देश में। नंगा पर्वत कहाँ पर है? भारत देश में। ये एकदम खुला पर्वत है, इसके जो पहाड़ियाँ एकदम कैसी हैं, सीधे खड़ी हुई हैं। ठीक, तो एवरेस्ट की राज, एवरेस्ट कहाँ पर है? माउंट एवरेस्ट किस देश में? नेपाल में। के टू भारत में। कंचनजंगा नेपाल भारत की सीमा पर। धौलगिरी नेपाल में। नंगा पर्वत भारत में। देखिए नेपाल भारत, नेपाल भारत, नेपाल भारत। अब देखिए अन्नपूर्णा कहाँ पर है? नेपाल में। अन्नपूर्णा पर्वत शिखर कहाँ है? नेपाल में। और नंदा देवी कहाँ पर है? भारत में। देखिए लाइन से याद कर लीजिए, आप नाम अगर याद कर लेंगे तो आपको उनके देशों के नाम भी याद करने में आसानी रहेगी। देखिए mount Everest Nepal, K two Bharat, Kanchenjunga Nepal Bharat, Dhaulagiri Nepal, Nanga Parbat Bharat, Annapurna Nepal, Nanda Devi Bharat. Line से नेपाल भारत, नेपाल भारत, नेपाल भारत, नेपाल भारत, नेपाल भारत, इस तरह। ठीक, अब देखिए ग्रेसर ब्रह्म, गेसर ब्रह्म कहाँ पर है? पाकिस्तान में। दोस्तों ये आपको याद ही रहेगा, आप नेपाल भारत नेपाल भारत उनको याद करिए, आपको याद रहेगा। कैसे याद रहेगा? क्योंकि ब्रह्म, ब्रह्म मतलब बम। पाकिस्तान बम बनाने में, आतंकवादी बनाने में, और जो औजार होती हैं, आतंकवादी औजार होती हैं, जो गोलियां होती हैं, बंदूक होती हैं, तोप होती है बनाने में, वो अलग ही माहिर है। आतंकवादी के लिए पाकिस्तान मशहूर है, आतंकवादियों के लिए। तो ये आपको याद रहेगा ग्रेसर ब्रह्म, यानी आप ऐसे याद लिखिए, याद रखिए कि ग्रेसर बम, ग्रेसर बम कहाँ पर है? पाकिस्तान में। आप ब्रह्म को एक बार बम अपने दिमाग में लाइएगा, आपको पाकिस्तान अपने आप नाम मुँह पे आएगा। ये आप भी जानते हैं कि जैसे ही बम का नाम आएगा, आतंकवादियों का नाम आएगा, आपके दिमाग में पाकिस्तान आएगा ही आएगा, तो आपको देश का नाम याद रहेगा। देखिए इस तरह आप लाइन से याद कर लीजिए, एवरेस्ट, केटू, कंचनजंगा, धौलगिरी, नंगा पर्वत, अन्नपूर्णा, नंदा देवी, ग्रेसर ब्रह्म। ठीक है, माउंट एवरेस्ट का नेपाल, केटू का भारत, कंचनजंगा का नेपाल भारत, धौलगिरी का नेपाल, नंगा पर्वत का भारत, अन्नपूर्णा का नेपाल, नंदा देवी का भारत और ग्रेसर ब्रह्म का, वही ग्रेसर बम का पाकिस्तान। ठीक है, इस तरह आपको याद करने में आसानी होगी। ठीक है दोस्तों, हमारे वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।